अलो फ्रेंड्स, विल्कम टो माई चैनल एएएकिचंज, आज मैं आपके लिए मश्रूम दो प्याजा की सबजी बनाने की रेसिपी लाएं हूँ, बहुत ही यमी रेसिपी है, तो देख लेंगे इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए, इसके लिए हमें चाहिए मश्रूम, एक प्याज, एक प्याज का तो हम पेस्ट बनाएंगे और इस इन दो प्याजों को मैं मोटा-मोटा कट करूँगी, एक छोटा सा अध्रक का टुकडा, थोड़ा सा लसुन, दो टमेटो की प्योरी, कुछ खड़े मिसाले चाहिए होंगे, छोटी से स्टिक गालचीनी की, थोड की सब ड्राइ स्पाइसिज चाहिए होंगे, इन अनियन्स को हम इस तरह से कट करेंगे, इस तरह से बस इसके फोर पीस करके, चार पीस करके हम इस तरह से इनको अलग-अलग कर लेंगे, इस तरह से प्याज को कट करेंगे हम, मश्रूम को अच्छे से वाश कर लेंगे, और उसको भी बहुत जादा छोटा कट नहीं करेंगे, और एक ये जो अनियन है, मिडियम साइज का, इसको और ये जो हमारे अद्रकर लसन है, और साथ ही जो ये खड़े मसाले हैं, इन सब को एक मिक्सी में डाल कर, इनका फाइन सा पेस्ट बनाएंगे, खड़े मसालों को साथ ही अगर हम मिक्सी में नैश करेंगे, तो फ्लिवर बहुत बढ़िया आएगा, ये देखिए फ्रेंज मश्रूम को हम इस तरह से कट कर लेंगे, जो छोटे हैं उनके टूटू पीसीज ही करेंगे, इस तरह से, जादा हम ने इनको छोटा नहीं करना, इस तरह से सब चीजों को कट कर लेंगे, हम ये देखिए, प्याज, लसन, अद्रक और जो खड़े मसालों रखें, उनका इस तरह से पेस्ट बना लेंगे, अब एक बतर में हम थोड़ा सा ओयल अड़ करेंगे, और जो हमने मोटे मोटे प्याज करके रखे थे, उनको थोड़ा सा शेलो फ्राइज सा कर लेंगे, ये देखिए, उनको हमने हाई ख्लेम पर इस थोड़ा सा कूप करना है, प्याज को, और बस प्लेट में निपार लेंगे, और दुबारा से पैन में हम ओयल डालेंगे, फ्रेंग से एक चमच ओयल डालेंगे, और इसको हम कॉंबिनेशन में बनाएंगे, बटर और ओयल के कॉंबिनेशन में, थोड़ा सा बटर अड़ करेंगे, बटर मेंट होजेगा थोड़ा सा, तो आभा समच इस तो गीरा अड़ कर देंगे, साथ ही यह जो पेज पत्ता हमने रखा था, वो एड़ करेंगे, थोड़ा सा कुप करने के बाद, अब यह जो प्याज वाली पेस्ट थी, हम वो एड़ कर देंगे, और अच्छे से प्याज ब्राउन होने तक इसको पताएंगे हम, अच्छे से प्याज ब्राउन होने के बाद, अब हम इस प्याज में टमाटर एड़ करने के बाद, कुछ मसाले ड्राय स्पाइसिस हम डालेंगे, जो कि इस तरह से हैं, आदे से थोड़ा सा जादा मैंने नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के एकार्डिंग इसको कम या जादा कर सकते हैं, आदा चोटा चमच हल्दी, ऐसे ही आदा चोटा चमच लाल मिर्च और सुखा धन्या, ये सब चीजे भी हम इसमें डाल देंगे, और अच्छे से ओयल सर्थे साउट होने तक हम इसको इसी तरह से पकाएंगे, मसाला अच्छी से कुख हो चुका है, अब इसमें हम मश्रूम एड़ कर देंगे, और मश्रूम को थोड़ा सा मसाले में भुलेंगे, एक दो मिनट, इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करके धक्के रख देंगे, ताकि मश्रूम जो हैं वो पक जाएं, सौथ हो जाएं एक दो मिनट मसाले में कूप करने के बाद अब इसमें थोड़ा सा पानी आइट करेंगे और इसको 8-10 मिनट के लिए हम प्लेम स्लो करके ढख कर पकाएंगे 8-10 मिनट हो गए, मश्रूम को मसाले में पकते हुए, अच्छे से ये बन चुके होंगे बहुत ही बढ़िया फ्रेग्नेंस आ रही है, बहुत ही यमी सब्दी बनती है ये अब हम क्या करेंगे, जो हमने प्याज थोड़ा फ्राइ करके रिखे थे वो इसमें आइड कर देंगे और एक-दो मिनट के लिए मश्रूम मसाले के साथ इनको भी हम ढख कर पका देंगे दो-तीन मिनट प्याज को भी मश्रूम और मसाले में स्कूप करने के बाद अब हम इस पर फ्रेश धनिया डाल देंगे और सब्ची हमारी बनकर बिल्कुल रेडी है मैं आपको यह सर्व करके लिखाती हूँ गर्मा गरब मश्रूम दो प्याजा की सब्ची बनकर बिल्कुल रेडी है इसे हम नाम चपाती या फिर लच्छा प्रांधा के साथ सर्व कर सकते हैं फ्रेंग्स गेस्ट आने पर बनाएए बहुत है रिच डिश लगती है जरूर से ट्राय कीजिए आप भी इस तरह से मश्रूम दो प्याजा की रेसिपी को और कोमेंट्स में भी जरूर बताएए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी पसंद आए तो लाइक शेर भी कीजिए अपने फ्रेंग्स के साथ और मेरी नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए नेक्स्ट एक और न्यू रेसिपी के साथ मिलेंगे थाओ तो लाग्स वाचिए आदेश बीडियो नेक्स वाचिए आपको यहाँ वाचिए ट्री प्रेंगे